नमस्कार, exotic web media digital channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। INDUSTRIES SERIES में आज हमारे साथ है MR SANAT RELIA, जो है vice president Southern Gujarat Hotel and Restaurant Association से है। अ, स-, सनत जी, आपका स्वागत करती हूँ हमारे स्टूडियो में। और उनके साथ है, अ, DENISH SHAH जी। डेनिश जी, आपका भी स्वागत करती हूँ। वो है secretary, uh, Hotel and Restaurant Association के Southern Gujarat के। आज हम बात करने वाले हैं जो Hotel and restaurant industry की हाल में जो स्थिति है और जब से Lockdown हुआ है तब से, अ, जो परिस्थितियाँ रही है और क्या-क्या हुआ है उनके बारे में हम आज सनत जी से और डेनिश जी से जानेंगे। और काफ़ी सारी जानकारी जो ये इंडस्ट्रीज़ में जो लोग जुड़े हैं, Hotel and restaurant industry से जो लोग जुड़े हैं, उनके लिए इंफॉर्मेशन भी होगी जो आप लोगों को ये प्रोग्राम ध्यान से देखना है, क्योंकि इसमें बहुत सारी जानकारी भी होगी और क्या-क्या आपको करना है वो भी रहेगा और अभी जो स्थिति है उनमें से आपको कैसे बाहर निकलना है वो भी आपको यहाँ पे, अ, आज यहाँ से जानकारी दी जाएगी। तो सबसे पहले मैं सनत जी से बात करना चाहूँगी। अ, सनत जी, अ, होटल इंडस्ट्रीज़ के आप वाइस प्रेसिडेंट हैं, तो कितने साल से है और आपकी, अ, ये संस्था क्या कार्य करती है?
नमस्ते दोस्तों, Southern Gujarat Hotel and Restaurant Association 2001 में शुरू हुआ था और उसके पहले आ, का लगभग थर्टी फोर्टी इयर्स पहले Surat Hotel and Restaurant Association था। वो एसोसिएशन 2001 में Southern Gujarat Hotel and Restaurant Association बन गया और जब से Southern Gujarat बना तब से मैं ऑफिस बेरर में हूँ। I joined as a secretary and after 2005 I became the vice president and in 2011 I became the senior vice president of this association. ये एसोसिएशन uh, खास करके होटल्स और रेस्टोरेंट जो Southern Gujarat में है उनकी भलाई के लिए बना गया है। उसमें अंदर जो हमारे मेंबर्स हैं उनके अंदर एक ब्रदरहुड की भावना पैदा हो, हम एक दूसरे के काम आ सके, सरकारी रिप्रेजेंटेशंस करने में कामयाबी हमें मिले, लोगों तक हमारे इंडस्ट्री के बारे में अच्छी इंफॉर्मेशन और गाइडेंस दे सके, अच्छे अच्छे सेमिनार्स कर सके और ज़रूरत पड़ने पे हम आंदोलन भी करते हैं। तो आ, आ, ये थोड़ा छोटा सा परिचय है कि एसोसिएशन क्या करते हैं। नॉर्मली सभी एसोसिएशन या चेंबर ऑफ कॉमर्स है जो एक्टिविटीज़ करते हैं वैसी ही सेम एक्टिविटीज़ ये एसोसिएशन भी करता है। लेकिन और एक खास बात बताता हूँ कि हम टूरिज्म एक्टिविटी भी प्रमोट करने के लिए करते हैं, जिसका नाम है discover Surat textile diamond food and culture, जिसका नाम है discover Surat textile diamond food and culture. Surat को हमने ब्रांडिंग किया है discover Surat textile diamond food and culture. मैं एसोसिएशन के बारे में आ, बहुत कुछ कह सकता हूँ, लेकिन अभी हम शॉर्ट में बात करेंगे। Thank you.
अ, लेकिन ये जो अ, है संस्था, मतलब कि अ, सूरत से लेके कहाँ तक है, मतलब क- कौन सा एरिया मतलब कवर करती है जो आपकी संस्था है, क्योंकि वो बहुत मायने रखता है कितने आपके और कितने होटल एंड रेस्टोरेंट अपने gujarat में है या india में बहुत सारे हैं, लेकिन आपकी जो संस्था है वो कहाँ तक है?
हमारी संस्था में अभी 3000 मेंबर्स हैं और ये संस्था का ज्यूरिडिक्शन सूरत से सापुतारा तक है और हाईवे पे भिलाट चेक पोस्ट से लेके जो करजन टेक टोल नाका है एल एन टी का, वहाँ तक का है। ये हमारा Southern Gujarat का डेफिनेशन हमने दिया है। और आ, मुझे ये भी बताते हुए गर्व होता है कि आ, पूरे india में बहुत सारे एसोसिएशन हैं, लेकिन आ, कुछ एसोसिएशन बहुत एक्टिव है, उसमें से हम एक है। शायद टॉप फाइव में हमारा नंबर आता होगा। हाँ, और हो सकता है हमारा नंबर पहला भी हो। <laughs> हाँ, और दूसरी बात यह है कि हमारा एसोसिएशन सभी संस्थाओं से एफिलेटेड है। We are affiliated with the Southern Gujarat Chamber of Commerce, with the Gujarat Chamber of Commerce, with the F H R A Delhi, with H R A W I and many other few associations. उनके सबके साथ में हम एफिलिएशन करते हैं।
जी, अ, बहुत ही अच्छी बात है सर। अ, ऐसा आपका जो अभी फाइव नंबर है वो फर्स्ट नंबर पे जल्दी से पहुंचे, ऐसी हमारी शुभकामनाएं आपको। और अब हम बा- बात करेंगे DENISH SHAH जी, जो इस संस्था के सेक्रेटरी है। सर, आप अ, कितने सालों से इस संस्था में जुड़े हैं और आप क्या कार्य करते हैं?
मैं ये संस्था में 2005 से जुड़ा हूँ और मेरा काम ज़्यादातर लाइजिंग का होता है। जैसे सनत सर ने बताया कि गवर्नमेंट वगैरह में हम लोग जो रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे एसोसिएशन के प्रॉब्लम्स हो या कुछ भी हो, तो उसका सारा लाइजनिंग का काम मैं और मेरे एक जॉइंट सेक्रेटरी वो सारा देख लेते हैं। पूरा ड्राफ्टिंग से लेके जो भी काम होता है वो पूरा हम लोग देखते हैं।
जी सर, thank you. हमारे साथ अरुण सेट्टी जी जुड़ने वाले थे, लेकिन किसी कारण से वो नहीं आ पाए हैं, तो उसके लिए हम खेद करते हैं। नेक्स्ट टाइम वो ज़रूर हमारे साथ जुड़ेंगे। अ,
अरुण भाई गवर्नमेंट प्रॉब्लम की वजह से बिजी है
जी जी सर, हाँ जी, मेरी उनसे बात हुई। सो हम माफ़ी चाहते हैं क्योंकि हमने अनाउंसमेंट कर दी थी और उसके बाद कुछ ऐसे रीजंस की वजह से वो आए नहीं है।
थोड़ा।
और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, अ, जो current situation of hotel and restaurant industries and COVID nineteen की इफ़ेक्ट लॉकडाउन में कैसी थी, रेस्टोरेंट एंड होटल के जो अ, संस्थाएँ हैं जो भी चला रहे हैं उनकी स्थिति क्या थी लॉकडाउन में, लॉकडाउन के दौरान क्या थी, लॉकडाउन के बाद क्या हुई है और अभी की जो सिचुएशन क्या है वो हम जानेंगे आज। लेकिन सबसे पहले सर, अ, मैं ये जानना चाहूँगी कि अ, लॉकडाउन के दौरान अ, होटल एंड रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में जो स्थिति हुई है उनके बारे में थोड़ा सा बताइए।
लॉकडाउन के पहले ही थोड़ा सिचुएशन वीक था क्योंकि financial crisis, economy slow down चल रहे हैं। अ, और कुछ सालों पहले जो प्रॉपर्टी के प्राइस बढ़ गए थे उसकी वजह से जितनी भी प्रॉपर्टीज हमें रेंटेड रेंट पे लेनी थी वो सारी बहुत महँगी रेंट पे आ रही है, क्योंकि रियल एस्टेट में इन्वेस्टर ने बहुत ज़्यादा पैसा डाल दिया था, तो उसकी वजह से रेंटल कॉस्ट भी बहुत हाई थी। लेकिन लोगों को ये बिजनेस में आने का एक पैशन होता है, इसलिए लोग ये बिजनेस में आते हैं। और तो पहले से ही इकोनॉमी स्लो डाउन की वजह से परेशानी थी, लेकिन ये एक अचानक धमाका हो गया कि भाई ये कोविड चाइना में चल रहा था, हम चाइना के कुछ news देख के वैसे ही सोच रहे थे कि यहाँ पे तो कुछ नहीं होगा, चाइना में भी होगा, चाइना में भी होगा। और मुझे बड़े-बड़े डॉक्टर्स बोल रहे थे कि 25 डिग्री के ऊपर वायरस जिंदा नहीं रहता है, तो india में वायरस नहीं आएगा और हमारे यहाँ समर सीजन है। बड़े-बड़े एमडी, सुपर एमडीज ने मुझे बताया था कि आप चिंता मत करो, india में नहीं आएगा, 25 डिग्री से ऊपर ही हमारा टेम्परेचर है। और हमने देखा कि कोरोना ने क्या क्या कर दिया। मुझे तो लगता है ये कोरोना ऐसा है कि 100 डिग्री तक भी उसको कुछ नहीं होगा। अभी बात आती है कि जो लॉकडाउन के दरमियान क्या हुआ? तो लॉकडाउन के दरमियान लोगों को ऐसा लगा था कि ये कुछ दिनों में चला जाएगा, पंद्रह दिन महीने में। Even the government was expecting that. हाँ, तो लेकिन ये कोरोना तो एकदम अनसर्टन निकला, इनक्रेडिबल निकला और ये बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। तो ये अभी हमारे बिजनेस की टेंशन बढ़ गई। तो उस बीच आ, सभी इंडस्ट्री ने अनलॉक के लिए रिक्वेस्ट की और गवर्नमेंट ने अनलॉक भी कर दिया। और आठ तारीख से अनलॉक होने के बाद लोगों को ऐसा लगा था कि चलो हम चालू कर देते और हमारे बिजनेस में आ, हम जो हम लॉसेस में है वो हम एटलीस्ट कवर करेंगे। लेकिन जैसा आपने हर एक बिजनेस में देखा होगा कि जब कोई का, कोई कारण सर बंद किया गया, सब्जी की दुकानें बंद की तो लोग जब खुली तो जैसे नहीं मिलने वाला वैसे लेने गए। दूध वाले में भी ऐसा हुआ और ये रिलायंस मार्केट और बिग बाजार पे भी बड़ी बड़ी लाइनें लगी कि अभी राशन नहीं मिलने वाला है या राशन मिला है तो ले लो वगैरह वगैरह। वैसा ही हमारे यहाँ भी हुआ। जैसे खुला उसके एक हफ्ते दस दिन तो लोग टेक अवे के लिए लाइन लगा रहे थे, लेकिन उस टाइम पे भी जो मर्यादा थी कि भाई सात बजे बंद कर देना है ये वो, तो लोग कोई डिनर करने के लिए पाँच छः बजे अपना खाना नहीं लेने आएंगे। तो उसकी वजह से कुछ काफ़ी बिजनेस कुछ कम नहीं, ज़्यादा नहीं हुआ, बहुत कम हुआ। तो उस दरमियान लोगों ने जो बिजनेस किया वहाँ पे उनको ऐसा फील हुआ कि ये हमने खोल के गलती की, क्योंकि अगर ना खोलते तो एटलीस्ट लॉस तो नहीं था, लेकिन खोलने के बाद लॉस हुआ। उसके बाद और एक परेशानी आने लगी कि पुलिस वाले कभी भी कोई भी टाइम पे आते थे और बंद करा देते थे, पाँच बजे, छः बजे, चार बजे, उनकी जैसी मर्जी थी वैसा बंद करा देते, क्योंकि जो पुलिस डिपार्टमेंट के अधिकारी थे उनके पास लॉ की क्लैरिटी नहीं थी, या फिर वो लोग एक साथ में ही सबको बंद करा देते थे, चलो दुकानें भी बंद कर दो, होटल्स भी बंद कर दो, दूसरी बार आना नहीं पड़े। जैसे आपने सबने टीवी चैनल्स में देखा होगा और news चैनल्स में देखा होगा, न्यूज़पेपर्स में देखा होगा कि होटल वालों को नौ बजे बंद करना है और दुकान वालों को आठ बजे बंद करना है, फिर भी पुलिस वाले इतना सारा पढ़ के भी सबको आठ बजे बंद करा देते हैं। अभी नुकसान कहाँ है? धंधे का नुकसान दूसरी बात हो गई, लेकिन हमने हमारा सामान तैयार किया होता है, क्या जितना सेल होगा तो हमने वो हिसाब से सामान तैयार किया होता है, तो सामान जो तैयार होता है वो फेंकना पड़ता है, उसका कुछ नहीं हो सकता है। जैसे मैसूर कैफे है तो उसका इडली का जो है या डोसे का जो भी है उसको फेंकना ही पड़ता है, सांभर को फेंकना ही पड़ता है, चटनी को फेंकना ही पड़ता है, वो नहीं रख सकते हम क्योंकि वो उसकी वो उतर जाता है, डाउन हो जाता है। तो ऐसा नुकसान कर, करवाते हैं पुलिस वाले, जो अच्छी बात नहीं है, बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है।
जी।
जी, मतलब कि अ, जिस तरह से अभी हो रहा है, ऑलरेडी सब लोग इतनी सारी मुश्किल में है, जैसे तैसे शुरू होने के चांसेस हो रहे हैं, शुरू होने भी जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलतियों की वजह से वापस सब लोगों को टेंशन कम करने की जगह टेंशन बढ़ा रहे हैं लोग, ऐसा हो सक हो गया है। सो अ, हमारे चैनल के माध्यम से रिक्वेस्ट है कि अ, जो नियम के अनुसार जो चल रहा है उसी के दौरान अगर काम हो तो शायद थोड़ी सी सबको जो परेशानी हो रही है वो नहीं हो और आसानी से वो लोग काम कर सके। क्योंकि सूरत एक ऐसा शहर है जिस जो शहर खाने पीने के लिए फेमस सिटी है अपना, तो उसमें चाहे कोरोना है फिर भी लोग निकलते हैं बाहर खाने के लिए, बाहर खाने के लिए निकलते हैं, अगर रेस्टोरेंट बंद है तो लारी पे भी खा लेते हैं सर। अ, तो अ, लारी पे जा चाहे कुछ भी हो तो लारी पे जाके भी वो खा लेते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें दर्शकों के भी सर क्वेश्चंस भी आए हुए हैं कि हमें इस होटल में खाने के लिए जाना था, बट ये होटल इतने बजे नौ बजे की जगह आठ बजे ही बंद हो गया है, अब हम बच्चों को लेके निकले अब क्या करें। तो कहीं ना कहीं लारी खुली होती है, वहाँ वो लोग खा लेते हैं। तो कहने का रीज़न ये है कि लारी वाले लोग का जो पालन होना चाहिए वो नहीं हो रहा है और होटल के ऊपर इतना दबाव लाया जा रहा है, तो उनके बारे में आप क्या कहेंगे सर?
एक्चुअली એવું છે ને, सॉरी मैं हिंदी में बोलूँ, हाँ एक्चुअली ऐसी बात है कि अ, आप अगर लाइसेंस है आपके पास और अगर आप किसी को गोली मार देते हो तो आपको पुलिस डिपार्टमेंट बुलाएगा और हजार सवाल करेगा और आपको शायद अ, अ, बहुत अ, मुश्किल का सामना करना पड़े, बहुत सारे प्रॉब्लम्स में आप फंस जाओगे। लेकिन अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है और आप किसी को गोली मार दो और भाग जाओ तो आपका कुछ कोई बिगाड़ने वाला नहीं है। तो इसी तरह होटल वाला लाइसेंस लेके धंधा करता है, इसलिए वो डर रहा है कि कहीं कहीं मेरे पे कोई एक्शन हो जाएगी, मेरे को जेल जाना पड़ेगा, मेरा लाइसेंस बंद हो जाएगा, ये वो। अभी लारी वाले के पास लाइसेंस नहीं है, कायदे में अ, साफ लिखा हुआ है कि action only can be taken if he has got a licence. जिसके पास लाइसेंस है फूड सेफ्टी एक्ट का, उसी के ऊपर आप कार्रवाई कर सकते हो, बाकी लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं कर सकते। बस इतना ही है। एक्ट बहुत गंदा है, कुछ क्लियरिटी नहीं है। तो ये एक
तो उनके उनके लिए भी कोई कायदा होना चाहिए ना, जो लारी में मतलब लोकल बिजनेस जो करते हैं, क्योंकि आजकल वो ज़्यादा बढ़ गया है। आप जहाँ भी भी जाओ वहाँ पे कुछ ना कुछ आपको रोड पे मिलता है, तो उसके ऊपर भी तो कोई नियम होना चाहिए या लगना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
देखो देखो, हाँ, नियम में तो एक ही नियम होना चाहिए कि लारी पकड़ के जब्त कर देनी चाहिए, लारी वाले को जो सख्त एक्शन होती है वो लेनी चाहिए। और लारी, मैं तो कहता हूँ जब नरेंद्र मोदी साहब आते हैं या रूपानी साहब आते हैं तो एयरपोर्ट वाले एयरपोर्ट वाले रोड पे सारी लारियां चली जाती है, हटा दिया जाता है, छुपा दिया जाता है उनको और बोल दिया जाता है कि आप दो दिन तीन दिन मत आना यहाँ पे।
खा लेते हैं सब।
तो वो भी एक हमारे जैसे सिटीजन है, तो उनके लिए साफ सफाई दिखानी है, उनके लिए एंक्रोचमेंट नहीं दिखा नहीं होना चाहिए उनके सामने, लेकिन हम लोगों के सामने सब चलता है। और आप सोचिए, सब्जी वाले को बैन कर दिया है, सब्जी बेचने वाले को, कि भाई ये कोरोना स्प्रेडर्स है, बराबर है। तो खाने, खाना वाला, खाना जो लारी पे देने वाला है वो सुपर स्प्रेडर नहीं है, वो उससे भी ज्यादा सुपर स्प्रेडर है, क्योंकि वहां पे तो कितनी देर तक लोग खड़े रहते हैं और खाते हैं। दूसरी बात यह है कि वहां पे कोई रनिंग वाटर फैसिलिटी है प्लेट धोने के लिए, कचरा डिस्पोज करने के लिए, जैसे हर एक होटल या आपके घर में हाथ धोने के लिए, प्लेट धोने के लिए पानी होता है, वैसा उनके पास कोई पानी नहीं होता है। आपने देखा होगा जो, जो एक बाल्टी होता है उसी में वो प्लेटें डुबा डुबा के आपको दे रहा है और एक गंदा कपड़ा होता है उससे वो साफ करता है। इसमें आपको कोरोना होगा, आपको ये सब अनहाइजेनिक नहीं दिखता है, लेकिन आ, होटल वाले के पीछे पड़े रहते हैं। आ, ऐसा है ना कि भाई પેલી સુડી પર ચડાવવાનો છે તો પેલો પતલાને તો ચડાવવા એમ નથી, કેમ કે સુડીમાંથી બહાર નીકળી જાય છે, लेकिन मोटे को चढ़ा दो क्योंकि मोटा मोटे मोटा फिट हो रहा है सुड़ी में। तो ये काम हो रहा है, तके शेर खाजा और तके शेर बाजी, डंडू राजा। इसमें और एक दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, इसमें पुलिस डिपार्टमेंट और सरकार की तरफ लोगों के अंदर नफरत की भावना जाग रही है कि ये गलत हो रहा है। पुलिस का काम है मे I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूं, क्या आपकी मदद करूं? तो ये मदद नहीं करते, परेशानी करते, दिक्कतें खड़ी करते, तो ये बहुत गलत है, बहुत गलत है।
जी जी सर, बट लारी वाले जो है मतलब ज़्यादा है तो उनके लिए कुछ तो नियम होना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि वो सब लोग तो होटल रेस्टोरेंट नहीं खोल सकते हैं। सो वो लोगों की भी रोज़गारी होती है, हर रोज़ की कमाई होती है, उन लोगों को भी दिक्कत होती है, तो उन उनके लिए हमारे चैनल के माध्यम से हम ऐसा कहना चाहते हैं कि वो लारी वाले बंद ना हो, लेकिन उनके लिए कुछ नियम होने चाहिए।
मैं है मैं बताता हूँ,
या सर, या।
सरकार ने बहुत सारे फूड कोर्ट खोले ये लारी वालों के लिए, बहुत सारे फूड जोन खोले हैं चौपाटी के पास में, अ, स्पेशल जगह दी गई है उनको, और वो फूड कोर्ट के अंदर लाखों रुपए की ज़मीन, लाखों रुपए का खर्चा करके बहुत नॉमिनल रेंट पे वो लोग दे रहे हैं, लेकिन इनको मेन रोड पे ही काम धंधा करना है।
दे रहे हैं। <laughs> नहीं सर, सही गाइडलाइन नहीं होती है ना हमारे तो।
ए, सब, अरे आपको कुछ गाइडलाइन नहीं है, लेकिन ये लारी वाले को हमसे ज़्यादा गाइडलाइन है। वो फूड कोर्ट में इसलिए नहीं जाता है क्योंकि वहाँ उसको ऐसा लगता है कि वहाँ पे मैं बिजनेस कैसे करूँगा, वहाँ के तो बहुत सारे होंगे, मेरे को उनके साथ कंपटीशन रहेगी, लेकिन वो मेन रोड पे खड़ा रहना चाहता है।
हाँ, वो दिक्कत होती है। बिल्कुल।
मैं आपको बताता हूँ, हमारी होटल में काम करते हैं, हमसे काम सीखते हैं और हमारी होटल के आगे ही लारी खड़ा लगा, लगाते हैं। उनको हमारे यहाँ नौकरी नहीं करनी है, उनको धंधा करना है। हाँ, तो ऐसा नहीं है कि इनके लिए रोजगारी नहीं है, बहुत रोजगारी है, हमारी होटल में बहुत वैकेंसी है, लेकिन ये लोग हमसे काम सीख के ला-, हमारी होटल के आगे ही लारी खोलते हैं और हमारे, हमारे कस्टमर को पार्किंग नहीं करने देते <laughs> और हमारे कस्टमरों की गाड़ियाँ पुलिस वाले उठा के ले जाते हैं। हम लोग जीएसटी देते हैं, हम लोग, अ, कितनी टैक्सेस भरते हैं, कितने लाइसेंसेस लेते हैं और कित-, हाँ, कितना, कितना खर्च करते हैं, फिर, अ, फिर भी हमको, अ, ये फैसिलिटीज़, पार्किंग वगैरह हमारा, अ, मु-, अ, मुसीबत में है। और इन लोग को कोई टैक्सेस नहीं भरना है, कुछ नहीं करना है, इंक्रोचमेंट करना है, अ, लोगों को बीमारियां फैलानी है, हाइजीन स्टैंडर्ड पुअर करना है, और फिर, अ, ये क्या, अ, शहर की शोभा बढ़-, बिगाड़नी है इन लोग को। आज अच्छे अच्छे गौरव पद बने हैं, करोड़ों रुपया के सीमेंट लगा के सब करके, तो उसके ऊपर लारियां खड़ी करनी है अपने को। तो हमें सिटीजन्स को समझना है कि हम आपके ऊपर जो टैक्स का बर्डन है अभी कॉरपोरेशन का या जीएसटी का, के जो भी इनकम टैक्स का, वो ये सब नॉन टैक्स पेयर की वजह से है, जो लोग टैक्स नहीं भरते। और इसमें कोई छोटे लोग नहीं है, बहुत पैसे वाले लोग भी ये धंधा कर रहे हैं, जिन्होंने फूड ट्रक्स बना दी और फूड ट्रक्स की भी फ्रेंचाइज देने लगे। ग्रीनी ने तो बहुत सारी फ्रेंचाइज दी है और कितना पैसा लिया है उसकी फ्रेंचाइज फी का, तो कहाँ से गरीब आदमी हुआ। दूसरा है आरटीओ भी कैसे, कैसा काम कर रहे हैं कि अगर आप, आप अपनी कार के ऊपर अगर कैरियर लगाते हो ना तो आरटीओ में जाके पासिंग करवाना पड़ता है, नहीं तो आपको आरटीओ का चलन मिल सकता है। लेकिन ये फूड ट्रक के अंदर लोग गैस का सिलेंडर लगाते हैं, गैस का कुकिंग रेंज लगाते हैं और उसके अंदर खाना पकाते हैं, तो वो कहाँ, वो आरटीओ पासिंग कहाँ है? तो आरटीओ वाले क्या कर रहे हैं? आरटीओ वाले किसी को छोड़ते नहीं है, हेलमेट वाले को, इसको उसको, तो फिर ये, ये फूड ट्रक वाले को कैसे नहीं छो-, पक-, पकड़ रहे हैं? क्या समझ में नहीं आ रहा है हमें कि क्या चल रहा है देश में।
जी सर, जी सर।
अ, शुक्रिया सनत जी, आपने काफ़ी अच्छे तरीके से अ, सारी चीज़ पे प्रकाश डाला। अ, मेरा अ, सवाल है कि कोरोना वायरस के वजह से ये जो काफ़ी लोग होंगे जो ये अ, व्यवसाय में जुड़ना चाहते होंगे और फिर कोरोना वायरस आ गया तो उसके चलते फिर उनकी प्लानिंग जो है वो पूरी अ, पूरी तरह से बिगड़ गई। तो आप आपकी जो संस्था है the Southern Gujarat Hotel and Restaurant Association, तो वो उन लोगों को कैसे मदद रूप हो सकती है?
डेनिस भाई बताएंगे इसके बारे में।
हमने पिछले काफ़ी सालों से देखा है कि जो लोग ये बिज़नेस में आ रहे हैं वो यंगस्टर्स हैं और उनके सबके पेरेंट्स कोई बिल्डर है, कोई डायमंड है, कोई टेक्सटाइल से रिलेटेड है, तो उनको एक्सपीरियंस नहीं होता है पहले कि भाई बिज़नेस कैसे करें हम लोग।
Yes.
उनको काफ़ी नॉलेज भी नहीं होता है। वो लोग सिर्फ बाहर खाना खाने जाते थे अपने कॉलेज डेज़ में और उन्होंने देखा कि भाई ये तो एकदम रोज़ी बिज़नेस है, मतलब एकदम कैश इनकम है और अच्छे अच्छे लोग आते हैं रेस्टोरेंट में खाने के लिए, यंगस्टर्स भी आते हैं और वो लोग ने भी काफ़ी सारी पार्टियाँ की होती है अपने यंग डेज़ में, तो वो सोच के वो लोग ये बिज़नेस में आ जाते हैं और आने के बाद उनको रियलाइज़ होता है कि ये मतलब उन्होंने गलती कर दी, उनके पेरेंट्स को भी फील होता है, तो वो लोग बहुत सारा खर्चा करते हैं, जैसे पचास लाख से लेके तीन करोड़ तक के फिगर तो हमारे पास है जो लोग रेस्टोरेंट सेटअप करने में लगाते हैं और सारी जगह वो रेंट पे लेते हैं। वो लोग की खुद की जगह होती है, क्योंकि प्रॉपर्टी का प्राइस सर मैंने बताया बहुत हाई है सूरत में, तो प्रॉपर्टी अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो रेंट पे लेके इतना खर्चा करते हैं उसके अंदर। तो इतना खर्चा करने के बाद, इतना हाई रेंट देने के बाद उनको रियलाइज़ होता है कि ये उन्होंने गलती की है और काफ़ी सारी चीज़ों का वो लोग ध्यान नहीं रखते। तो इसीलिए हमारे एसोसिएशन, मतलब हम लोगों से लोगों को कहना चाहते हैं कि आप ये बिज़नेस में आने से पहले हमारा संपर्क करें और हम उनको पूरी तरह से गाइड करेंगे, मतलब लोकेशन से लेके बिज़नेस के मतलब जो भी मतलब प्रिंसिपल्स है, सप्लायर्स है, काफ़ी सारी पुरानी रेस्टोरेंट भी जो नहीं होती है, मतलब ऑलमोस्ट आठ महीना दस महीना पुरानी होती है, वो बंद होने वाली होती है, तो उनकी इक्विपमेंट वगैरह होते हैं, तो दोनों को हेल्प हो जाती है, जैसे उनको बेचने होते हैं और इनको भी लेने होते हैं, तो वैसा हम पूरा काम करते हैं, क्योंकि हमारे पास सारी रेस्टोरेंट का लिस्ट है जिनको अपनी बंद करनी है, जिनको बेचना है सामान अपना, और हमारे पास स्टाफ भी काफ़ी आते हैं जॉब के लिए, ट्रेनिंग के लिए, तो उसके लिए भी हम उनकी हेल्प कर सकते हैं।
Okay. Okay.
तो अगर खुद कोई खोलना चाहते हैं कंसल्टेंट के थ्रू, वो भी अच्छी बात है, लेकिन एसोसिएशन के पास आएगा तो हम उसको मिसगाइड तो नहीं करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि भाई जो भी मतलब यंगस्टर या बंदा हमारे बिजनेस में आए वो सक्सेसफुल हो।
Okay. तो हमारे जो भी दर्शक मित्र है अ, वो आपको अगर संपर्क करना चाहते हैं तो वो किस प्रकार कर सकते हैं?
हम्म। मैं आपको एक नंबर बता सकता हूँ जिस पे आप हमें कॉल कर सकते हो।
ओके।
जैसे हमारा एसोसिएशन का नंबर है ऑफिस का nine three double seven one double seven one double three, एक नंबर है हमारा। और चाहे तो दर्शक मित्र इसको नोट डाउन कर लें या प्रोग्राम <laughs> रिपीट करके देख सकते हो, ठीक है।
हाँ, बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो एक हमारा नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट करोगे तो आपको हम अपॉइंटमेंट मतलब दे के बुला लेंगे और आपको पूरा गाइड करेंगे। सारी लाइसेंस की फॉर्मेलिटी क्या करनी है, कैसे मतलब अप्रोच, किसको अप्रोच करना है, सप्लायर से लेके सब कुछ हम उनकी हेल्प कर सकते हैं। इवन अच्छे अच्छे कंसल्टेंट है हमारे कांटेक्ट में जो उनकी हेल्प कर देंगे।
ओके ओके
તમે તમારે તમારે
ओके अ, फिर हाल ही में गवर्नमेंट ने काफ़ी बड़ा पैकेज डिक्लेयर किया है, तो उसमें होटल एंड रेस्टोरेंट इंडस्ट्रीज़ के लिए क्या अ, वो चीज़ डिक्लेयर की है या कुछ बेनिफिशियल हुआ है वो उस पैकेज के दौरान?
ઘણી વખત व्हाट्सएप पर बहुत बार व्हाट्सएप पे जोक्स आते हैं कि भाई ये 20 लाख करोड़ पैकेज जो है उसमें क्या मिला है, क्या मिला है, और क्या लोग हंसी भी उठा उड़ाते हैं कि गुप्त दान है वो। <laughs> तो हम तो ये गुप्त दान को लेना चाहते ही है, वेलकम कर रहे हैं। हमें गुप्त दान इस तरीके से चाहिए कि आ, हमारे इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ जो है वो हम डोमेस्टिक रेट पे चाहते हैं, क्योंकि अभी हमारे पास कोई कॉमर्शियल एक्टिविटी, कोई बिजनेस नहीं है, तो हमें भी डोमेस्टिक रेट पे चार्ज किया जाए। उसके बाद में जो इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी है उसको पेंडेमिक जब तक चले, एक साल या दो साल जो भी, तब तक इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी में वेवर दी जाए। फिर जो गैस है तो गैस में भी हमें डोमेस्टिक रेट पे गैस दिया जाए, क्योंकि ज़्यादातर अभी हमारा गैस का यूज़ है जो है वो हमारे स्टाफ के खाने वगैरह में ही यूज़ हो रहा है। कभी-कभी हम कोई संस्था को डोनेशन करते हैं तो उसकी फूड पैकेट्स तैयार करने में करते हैं, तो गैस का यूज़ हम सोशल सर्विस में किया लॉकडाउन के दरमियान भी, और अभी भी थोड़ा बहुत चल रहा है। और स्टाफ का जो खाना बनता है वो as good as domestic work है, तो हमें डोमेस्टिक रेट से गैस दिया जाए, क्योंकि जो हम जो गैस ले रहे हैं वो ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स कॉस्टली है जो डोमेस्टिक से। और उसमें जो वैट लगता है उसमें भी हमें ये पेंडेमिक चले तब तक वेवर दिया जाए। उसी तरह हमें प्रॉपर्टी टैक्स, एजुकेशन सेस, फिर दूसरे जो कॉरपोरेशन कलेक्ट करने वाले जो टैक्सेस है, प्रोफेशनल टैक्सेस है, पीएफ है, ईएसआई है, उसमें हमें टेम्पररी वेवर दिया जाए जब तक पेंडेमिक है। जिस दिन पेंडेमिक ख़त्म हो जाएगा उस दिन से हम टैक्स देना चालू कर देंगे। और हमें डोमेस्टिक टैक्सेस चाहिए जब तक ये कोरोना चल रहा है, क्योंकि प्रॉपर्टी टैक्स में भी हमें बहुत ज़्यादा चार्जेस लगते हैं। एक दूसरी प्रॉब्लम ये है कि जो प्रॉपर्टी रेंटेड है तो उसमें प्रॉपर्टी टैक्स डबल देना पड़ता है, या कहीं कहीं पे तो ऐसा आकड़ नहीं हो रहा है कि ट्रिपल भी लगता है, और इसका जो मैथमेटिक्स है किसी को समझ में नहीं आ रहा है। तो आ, समझो कि ये ये ऑफिस अगर मेरी खुद की है तो मुझे साल का अगर पाँच हज़ार रुपया टैक्स देना पड़ता है, तो ये प्रॉपर्टी अगर रेंटेड है तो मुझे दस या पंद्रह हज़ार रुपया देना पड़ता है। तो होटल्स के तो बहुत ज़्यादा कमर्शियल रेट है, तो उसमें बहुत बड़ा प्रॉपर्टी टैक्स आता है। टीजीबी होटल का ही खुद की होटल है, लेकिन करोड़ों रुपए का प्रॉपर्टी टैक्स है, करोड़ों रुपए का। दूसरी बात ये आती है कि आ, जो जीएसटी है उसमें हम कोई वेवर नहीं चाहते, कोई हमें जीएसटी कम भी नहीं कराना है, लेकिन हमारे साथ एक अन्याय हो रहा है। हम जो फूड एंड बिवरेजेस का जो परचेस करते हैं, फिर हमारी प्रीमाइसिस का जो रेंट देते हैं, उस पर हमें बहुत हैवी जीएसटी भरना पड़ता है, 18%। उसका हमें आईटीसी क्रेडिट नहीं मिलता है। As per GST law everywhere you have to give ITC credit, this is against the law of GST. लेकिन जेटली साहब अनाउंस करके फिर चले गए, तो तब से हमें आईटीसी क्रेडिट हमारा निकल गया है। तो हम नए फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला जी को रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि एटलीस्ट होटेलियर्स को जो आईटीसी क्रेडिट जो उनके हक की है वो तो मिले, तो हम ये पेंडेमिक में से निकल सकते हैं। इसको आप 20 लाख करोड़ में इंक्लूड कर लोगे तो हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी जी सर, बिल्कुल। आ, आ, बिल्कुल आप आपकी बातों को ध्यान में रखेंगे। और दूसरी आ, जो बात थी, आज का हमारा जो टॉपिक था कि current situation hotel and restaurant industries की, तो उनके बारे में हमने थोड़ी सी जानकारी तो दर्शकों को दी है, लेकिन अभी की जो सिचुएशन है, current सिचुएशन के लिए बात करते हैं, तो उनमें क्या अभी है, सबका मतलब कैसा आपको फीडबैक है कि क्या अभी बिजनेस का क्या आगे करेंगे, क्योंकि ये जो अभी कोरोना COVID-19 है वो इतना जल्दी ख़त्म होने वाला नहीं है। आ, सबको ही ऐसा लग रहा है दिन प्रतिदिन जो केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं, तो कई लोग अफवाह भी, काफ़ी सारी अफवाहें भी फैली हुई है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा भी जो चालू किया है उन्होंने, तो उसमें आपको कैस कितना रेशियो दिख रहा है कि हो रहा है उनका कुछ आ, कि नहीं हो रहा है?
पेंडेमिक पेंडेमिक के बाद तो काफ़ी लोगों की मुश्किलें काफ़ी बढ़ गई है, क्योंकि स्टाफ सबका ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट लोगों का तो स्टाफ चला गया है और वो लोग जल्दी अभी आने नहीं वाले हैं वापस, क्योंकि अभी मानसून है तो वो लोग भी अपने मतलब जो गांव पे जाते हैं वहाँ खेती वगैरह का काम होता है उनका, और वो लोग ऐसे भी अभी जल्दी नहीं आएंगे। और surat में वापस केस भी बढ़ रहे हैं, तो कोई आना नहीं चाहेगा यहाँ पे अभी। तो मैंने तो काफ़ी सुना भी है होटलियर्स फ्रेंड से कि भाई वो लोग जैसे फैमिली मेम्बर्स होते हैं उनकी हेल्प वगैरह करते थे किचन वगैरह में बनाने, मतलब वो लोग ट्राई कर रहे हैं अपना बेस्ट कि भाई कैसे बाहर आए, क्योंकि सब लोग के अभी तीन चार महीने में मतलब जो सेविंग्स था सबका यूज़ हो चुका है।
बेस कर रहे हैं। हो चुका है, बिल्कुल सर।
तो अभी मतलब हाँ काफ़ी लोगों को मतलब अभी घर भी चलाना होता है तो वो लोग खुद मेहनत कर रहे हैं। तो मैं सबको कहना चाहूँगा कि आप लोग जाइए बाहर होटल में खाना खाइए और बिल्कुल मतलब टेंशन मत लीजिए, जैसे उनकी भी हेल्प हो जाएगी और आपके लिए भी एक थोड़ा चेंज हो जाएगा। इतने दिन से आप लोग भी सब लोग घर में बैठे हो और आप लोग भी जाएंगे जाओगे तो मुझे तो लग...
पर सर एक डर सा लगा हुआ है ना सब में कि हम खाना खाएंगे तो भी कोरोना हो जाएगा, तो उसका क्या करेंगे सर?
नहीं खाना खाना खाने से तो कोरोना नहीं होगा क्योंकि खाना तो खाना तो पक जाता है नॉर्मली कोरोना खाना खाने से।
आपको हाँ नहीं, आपको मैं एक इसमें बताता हूँ, मैं सॉरी मैं डेनिश भाई को इंटर करूँ।
जी सर।
अभी आप खाना खाने जाइए, अभी आपको बेस्ट खाना मिलेगा।
हाँ सही बात है।
<laughs> सबसे साफ सुथरा और हाइजेनिक खाना अब मिलेगा, अभी
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ क्योंकि अभी काफ़ी जगह ओनर्स खुद खाना पका रहे हैं और मतलब खुद की उनकी देख रेख में सब कुछ हो रहा है।
अभी खाओ। और हाँ,
उन्होंने पूरा साफ सफाई अच्छी तरह से करवाया है पूरा, जो मतलब काफ़ी लोगों की जो पुरानी रेस्टोरेंट है जो मतलब काफ़ी सालों से मतलब उन्होंने डीप क्लीनिंग वगैरह नहीं किया होगा वो सारा अभी हो चुका है उनका।
हो रहा है, हो चुका है।
तो अभी सबको खाने का मतलब क्वालिटी वाइज भी और मतलब टेस्ट वाइज भी मुझे लगता है हाइजीनिक वाइज सब कुछ अच्छा मिलेगा और आप एकदम बेफिक्र होके जाइए और अच्छा मिलेगा।
हाइजेनिक वाइज बहुत बढ़िया।
जी सर। जी, मतलब होटल में खाना खा सकते हैं, आपको उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
टेक अवे का ट्रेंड बढ़ेगा और बढ़ चुका है।
अ, जी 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 बिल्कुल सर। और अ, जो अ, अ, खाना खाने तो लोग जाएंगे, हमने बोला है, तो शायद अभी लोगों को दिमाग में शायद होगा कि भाई खा होटल में खाना खाने से कोनो कोरोना नहीं होगा, बट सोशल डिस्टेंस का पालन आपको करना है, मास्क पहनना है, वो बहुत ज़रूरी है, सैनिटाइज करना है, वो बहुत ज़रूरी है। वो सब करने के बाद अगर आपको भी ऐसा कुछ लगता है, अगर आप खुद में कुछ प्रॉब्लम है तो आप मत जाइए, बट ऐसा अगर नॉर्मल है आप तो आप ज़रूर जा सकते हैं। लेकिन सर बात यह है कि अ, होटल का टाइमिंग के बारे में अभी किसी को पता नहीं है मेरे ख्याल से, क्योंकि अ, लोग बोलते हैं नौ बजे तक खुला रहेगा, कोई बोलता है आठ बजे बंद हो जाता है, तो इसके बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बताइए।
देखिए, एक बहुत क्लैरिटी है कि 9 बजे ही रेस्टोरेंट्स बंद करनी है। अभी ये जो आ, कुछ पुलिस वाले आते हैं अपनी गाड़ी लेके और ऐसा बोलते हैं कि हम लोग को सरकार का नोटिफिकेशन नहीं देखना है, हमको तो हमारे कमिश्नर साहब का या कलेक्टर साहब का नोटिफिकेशन दिखाए। और ये गलत बात है, क्योंकि कलेक्टर साहब या कमिश्नर साहब ने कोई नोटिफिकेशन निकाला नहीं है। वो तो सीधी एमएचए गाइडलाइंस है, उसका ही एग्जीक्यूशन पालन करवाते हैं। एमएचए गाइडलाइंस जो दिल्ली सेंट्रल गवर्नमेंट से आती है, जो स्टेट गवर्नमेंट भी पब्लिश करता है और लोकल गवर्नमेंट भी पब्लिश करता है और एग्जीक्यूट करता है। तो ये खाली छोटे-छोटे होटेलियर्स और रेस्टोरेंट वाले को डराने की या मिसगाइड करने का काम कर रहे हैं। उनका, उनको जानकारी है, फिर भी वो लोग क्या करते हैं, 8 बजे दुकानें बंद करवानी है ना, तो साथ-साथ में होटल रेस्टोरेंट को भी बंद करा देते हैं कि चलो एक काम हमारा एक साथ में पट जाए।
लेकिन इसमें किसी की रोजगारी पे वो लोग लात मार रहे हैं, वो गलत है।
हाँ, सही।
आगे भी मैंने जो बोला कि मे I help you police का काम है, ना, ना कि मे आई हैरेस यू.
बिल्कुल सर।
ये हैरेसमेंट नहीं होनी चाहिए। इसमें सरकार की भी, अ, छवि खराब होती है और पुलिस की भी सब छवि खराब होती है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। सर, अ, ये सब बात हुई, लेकिन अ, हम current सिचुएशन की बात करते हैं अभी की, फ़िलहाल जो लॉकडाउन के बाद की हम बात करते हैं कि अभी शुरू हो गया है, थोड़ा सा शुरू होने जा भी रहा है, लेकिन होटल की अ, बात करें, रेस्टोरेंट की हमने बात की, बट हम होटल की बात करते हैं क्योंकि होटल में रूम्स वाले जो होटल्स हैं तो उनकी स्थिति अभी क्या है, क्योंकि कई लोगों ने पहले से बुकिंग करवा के रखी थी, समझो कि बाहर घूमने अभी सीज़न ऐसा आ गया था कि वैकेशन पीरियड्स था, तो उन्हीं के दौरान सबको था कि हम पहले से बुकिंग करवा के घूमने जाएंगे, होटल्स वगैरह सबने बुक भी करवा लिया था मेरे ख्याल से, तो उन लोगों को क्या वो रिफंड हो रहा है या उनकी स्थिति क्या है, और होटल्स वाले अब कैसे बेयर कर रहे हैं, मतलब रूम्स वाले जो होटल है उनकी बात करते हैं।
जहाँ तक मतलब रिफंड्स का इश्यू है वो तो हमने किसी का होल्ड नहीं किया है।
जी।
नॉर्मली रिफंड तो हो ही जाता है, सबका हो चुका है, किसी की शायद कंप्लेंट नहीं होगी और उनको चिंता भी नहीं करनी चाहिए।
जी। जी। जी।
जो कुछ होटल अगर उनका रिफंड नहीं कर पा रही होगी तो शायद उनको कुछ और डेट दे देगी फ्यूचर में आने के लिए।
हाँ, बट सर ऐसा मतलब मेरे पास क्वेश्चंस यही आया है कि कई होटलों ने ऐसा किया है, पैसा रख लिया है और उन्होंने बोला है कि अगले एक साल में आपको यूज़ करना है, बट उसमें कोई कर सकते हैं कि भाई लोगों को पैसा वापस दे या क्या उसमें कोई आ सकता है चेंजेस?
हाँ मतलब हाँ। मतलब उसमें होटल वालों ने भी जितना इनिशियली ट्राई तो किया होगा, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आया होगा उनके पास भी कि उन- उन्होंने भी सारे बिल्स पे कर दिए होंगे, सैलरी दे दी होगी, तो शायद उनके पास नहीं बचा होगा पैसा, इसलिए वो लोग वाउचर वगैरह दे देते या एक साल का वैलिडिटी दे देते उसका।
जी। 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 या बस जी। जी।
एयरलाइंस वाले भी ऐसा ही कर रहे हैं।
जी।
तो हर एक सर्विस इंडस्ट्री वाले मतलब ये प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं अभी, जिनके पास है वो रिफंड कर रहे हैं, जिनके पास नहीं है वो प्रोटोकॉल मतलब वाउचर्स दे रहे हैं, Which they can redeem एक साल में या जो भी मतलब उनका टर्म्स होता है वो हिसाब से।
बिल जी sir. जी।
बाकी जहाँ तक होटलर्स का सवाल है, जो हमारा परिस्थिति मतलब लॉकडाउन में थी वही अनलॉक में भी कंटिन्यू है, वही सेम है।
वही सेम स्थिति है जी, क्योंकि रूम में तो कोई रहने जाने वाला है नहीं अभी फिलहाल।
तो हाँ, क्योंकि जब तक ट्रांसपोर्ट प्रॉपरली शुरू नहीं होगा, जब तक जैसे सूरत जैसा सिटी है, जैसे आप बॉम्बे दिल्ली की भी बात करो, बहुत बड़े मेट्रो सिटी है, तो दोनों मतलब ऑलमोस्ट लॉकडाउन में ही है अभी भी।
जी। हाँ, अभी लॉकडाउन में ही है जी।
तो हमारे जो मेजर क्लाइंट्स है वो मतलब कॉरपोरेट्स है, और घूमने की सारी जगह जैसे गोवा में शायद आज से शुरू हुआ है,
यस।
जी।
लेकिन फिर भी वहाँ पे फ्लाइट्स वगैरह बहुत लिमिटेड जाती है, ट्रेन तो अभी भी नहीं जाती है, और प्राइवेट व्हीकल से भी वहाँ तक जाना शायद पहुँचना बारिश के टाइम में तो बहुत दिक्कत वाला मामला है।
जी। जी। जी।
और इतना नज़दीक वाले जा सकते हैं गोवा, लेकिन अभी सूरत से तो कौन जाएगा गोवा, तो और सूरत तो टूरिस्ट सिटी है नहीं, तो हमारे लिए तो मतलब बहुत ही ज़्यादा दिक्कत वाला मामला है।
जी। को, कोई नहीं जाएगा। <laughs> जी सर। बिल्कुल सर।
जैसे सूरत, बड़ौदा, अहमदाबाद सब जगह ऐसा है।
जी। जी।
मतलब रूम्स का बिजनेस तो ऑलमोस्ट जैसे रेस्टोरेंट में तो कैसा है, पार्सल से भी थोड़ा बहुत उनका निकल चल गया।
हाँ, मतलब खाने पीने का जो है उसमें तो
हाँ,
वो लोकल पे ही डिपेंडेंट होता
थोड़ा सा भी हो लोकल
वो लोकल पे डिपेंड
है।
पे डिपेंड होगा, लेकिन तो उन लोगों के लिए आपकी संस्था ने क्या कुछ सोचा है?
है, और हमारा तो पूरा हाँ आउट सिटी से ही लोग आते हैं। जैसे हमने तो बस जैसे गवर्नमेंट से हम लोग रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भाई मतलब हाँ जल्दी ट्रांसपोर्ट
जल्दी ट्रेन चालू कर दी है,
जी।
वगैरह जो भी है मतलब चालू कर दीजिए।
वो अपील है हमारी।
तो मतलब अभी पेंडेमिक को ध्यान में रख के हम ज़्यादा फोर्स भी नहीं कर सकते इस चीज़ के लिए। जैसे सूरत में जैसे अनलॉक वन के बाद केसेस बढ़ गए हैं, तो वैसे हर एक जगह बढ़ रहे हैं केसेस।
जी जी जी।
आज बीस हज़ार तक हमारे पर डे के केसेस हो गए हैं india में।
हो गए हैं। जी सर।
तो मतलब हम ज़्यादा फोर्स भी प्रेशराइज भी नहीं कर सकते, लेकिन हाँ हालत ख़राब है।
हालत बहुत ख़राब है, लेकिन हमने एक कोशिश अभी चालू की है, मोस्टली मोस्टली सभी होटल्स ने चालू की है कि हमारी जानकारी में आया है कि तीन ट्रेन चालू हुई है। एक है राजधानी जो दिल्ली के साथ मुंबई को कनेक्ट करती है सूरत को लेके साथ में। फिर उसी तरह शताब्दी एक्सप्रेस और कर्नावटी एक्सप्रेस, ये दो ट्रेन चालू हुई है। यानी कर्नावटी सुबह में ये साइड जाती है तो शताब्दी मतलब में दोनों अलग अलग डायरेक्शन में जाती है।
जी।
आ, उसी तरह शाम को भी दोनों अलग अलग डायरेक्शन में जाती है। तो अभी मुंबई, सूरत, अहमदाबाद, वडोदरा ये सब का कनेक्शन दो ट्रेन कर रही है, शताब्दी और कर्नावटी, और दिल्ली के साथ कनेक्शन राजधानी कर रही है। ये थ्री तीन ट्रेनों चालू है, लेकिन लोगों को मालूम नहीं है। तो हमने हमारे जितने भी कस्टमर्स हैं उनको फ़ोन करके और मैसेज करके ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करना चालू कर दिया है।
जी।
और कितने लोग को खुशी भी हुई है ये जान के, तो उनका कुछ ना कुछ छोटा मोटा काम यहाँ फंसा हुआ है, वो किसी को पेमेंट भी लेना होगा तो वो आएगा, किसी को सामान खरीदना होगा।
मतलब परमिशन है होटल, मतलब रूम्स में रहने के लिए परमिशन है, लेकिन मतलब वो ही वो ही सबको शायद पता भी ना हो कि ये वो जी।
हाँ हाँ वो ओपन हो गया कब का। हाँ वो ओपन हो गया है और हमारी होटल सैनिटाइज कर दी है। गवर्नमेंट के जो डायरेक्शंस है सोशल डिस्टेंसिंग के, वो सब हम फॉलो कर रहे हैं। वैसी जानकारी हम सारी होटल वाले मैसेजेस और फ़ोन कॉल करके बता रहे हैं हमारे गेस्ट को, ताकि वो जल्द से जल्द जल्दी आए।
मतलब उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन कुछ है उस
No no restrictions at present, no restrictions.
मतलब कि कोई इतने ही लोग आ सकते हैं या इतना ही, ऐसा कुछ?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। रूम्स के अंदर तो कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि रूम्स के अंदर तो सब आइसोलेटेड ही हो जाते हैं ना, तो उसका कोई प्रॉब्लम।
जी। बिल्कुल।
खाली रेस्टोरेंट में सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है।
जी।
और आपको और एक बात बता दूं कि सूरत म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने एक होम्योपैथी गोली डिस्ट्रीब्यूट की थी पूरे शहर में, वो हमने भी ली है सीवी पच्चीगर आयुर्वेदिक सॉरी होम्योपैथिक कॉलेज से।
हाँ जी, हाँ जी। जी।
और हमने हमारे मेंबर्स के जितने भी स्टाफ है उनको फिर से वो गोलियां डिस्ट्रीब्यूट की है, ताकि हमारे स्टाफ में वो इम्यूनिटी लेवल अच्छा हो और हमारे कोई स्टाफ बीमार ना हो और हम लोग कोई सुपर स्प्रेडर कैटेगरी में ना हो या हमारी इंडस्ट्री को कोई प्रकार का बैन ना लगे।
बिल्कुल।
आजकल हम देख रहे हैं कितने शॉप्स और कितने शोरूम्स में ये लफड़ा होने के बाद उनको बैन बंद कर दिया गया है।
जी।
तो वैसा केयर हम ले रहे हैं कि हमारा कोई भी होटल और रेस्टोरेंट Southern Gujarat में बंद ना हो, तो ये होम्योपैथिक गोलियां हम लोग फ्री में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं हमारे मेंबर्स को।
जी।
जिसकी बहुत सराहना हुई है। आप पूछ रहे थे क्या क्या एक्टिविटी करते हैं, तो ये भी एक एक्टिविटी है हमारी।
जी सर। हाँ, हाँ, वही एक्टिविटी है।
ब्लड डोनेशन वगैरह भी हम करते हैं, बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ भी करते हैं और आ, सब कुछ करते हैं।
जी सर।
हाँ जी, बहुत ही अच्छा लगा कि आपका जो एसोसिएशन है वो सी एस आर एक्टिविटी में भी इतना ही अ, आगे है। अ, तो यस, डेफिनेटली। तो सनत जी, मेरा अ, आपसे अ, एक सवाल है कि जैसे कि अभी होटल्स एंड रेस्टोरेंट ओपन हो चुके हैं, लेकिन जैसा कि हम देख रहे हैं कि लोग इतना विजिट नहीं कर रहे हैं, लोग इतने रहने नहीं जा रहे हैं, तो अभी अ, वो तो ओपन हो चुके हैं, तो उनको एक मिनिमम कॉस्ट तो बेयर करना ही पड़ता है। यस, तो आप कुछ ऐसी टिप्स देना चाहेंगे कि वो अपना जो मिनिमम फिक्स कॉस्ट होता है उसको वो कम कर सके, या ऐसी कोई टिप आप देना चाहेंगे सर?
देखो, ये टिप देने में कोई फ़ायदा नहीं है, उसमें किसी का नुकसान हो सकता है। जैसे कि अगर हम उनको बोले कि आप डेली वेजिस पे अपने स्टाफ को बुलाइए, जिस दिन काम है उस दिन बुलाए, जिस दिन काम नहीं है उस दिन नहीं बुलाए, तो लेबर्स का नुकसान हो रहा है, जो हम आ, हमारा दिल नहीं मानता है। हाँ, तो ये आदमी कहाँ कॉस्ट कट करेगा? इलेक्ट्रिसिटी वाले को बोलेगा कि आधा बिल भेज, गैस वाले को बोलेगा आधा बिल भेज, कौन कौन क्या आधा होगा? तो आखिरी में आ जाता है नौकरी वाले पे ही कि नौकरी का खर्चा, पगार का खर्चा कम करो, और कुछ नहीं होता है आजकल, कुछ भी कम नहीं हो सकता, पगार का ही खर्चा लोग कम करते हैं, तो उसमें लोगों की रोज, रोजगारी के ऊपर नुकसान हो पहुंच रहा है।
अ, बहुत ही अच्छी आज हमने होटल एंड रेस्टोरेंट की एसोसिएशन के जो हमारे प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी यहाँ पे आए थे और बहुत ही अच्छी जानकारी आज दी गई है। लेकिन सर अभी हमारे आप अ, जो भी अ, Southern Gujarat के जो मेंबर है, मतलब होटल एंड रेस्टोरेंट एसोसिएशन के, उनको हम क्या मतलब एक विशेष संदेश आपके द्वारा जा, जाना चाहिए और आपने उनके लिए जो भी कार्य किया है अभी तक का, उसके लिए हम भी आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आप उनके लिए सोचते हैं इतना, और आगे चल के भी आपने सोचा है कि बीस करोड़ का पैकेज जो दिया है उनमें से भी आपको कुछ उसमें से मिले और आप उन लोगों की मदद करें। तो एक अच्छी भावनाएं होती है कि एसोसिएशन तभी चलता है जब एसोसिएशन का मेंबर इतना स्ट्रांग हो और एसोसिएशन के लिए कुछ सोचता है, अपने बारे में, अपने लोगों के बारे में कुछ सोचता है, तभी जाकर कुछ सक्सेस भी मिलती है। तो आपके अ, जो मेंबर्स हैं उनके लिए क्या संदेश है, मतलब उनको अभी जो शुरू हुआ है, हमने जो बात की थी लॉकडाउन के पहले की अनलॉक के बाद अभी उनको क्या करना है, हमारा जो आज का सब्जेक्ट था, सो अन, अ, क्या उनको ध्यान रखना है, कैसे अप, अपने रेस्टोरेंट को चलाना है, होटल्स वाले को कैसे प्लानिंग करनी है, वो सब आप उनके बारे में बता दीजिए सर।
देखो, रेस्टोरेंट की बात जहां आती है तो हम आपको ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप ज़्यादा टेक अवे पे मेहनत कीजिए और अपने जो कस्टमर्स है उनका डेटा लीजिए और उनको आप अपनी स्कीम्स के बारे में वगैरह आप उनको बताते रहिए। स्विगी जोमेटो पे अगर आप ज़्यादा बिजनेस करोगे तो 20-25 टका आपको स्विगी जोमेटो को देना पड़ेगा, जो 20-25 टका आज आपके धंधे में प्रॉफिट नहीं है, तो आप उनके साथ काम करके लॉस करोगे। तो आप टेक अवे पे ही ज़्यादा ध्यान दो और टेक अवे पे लोग आएंगे लेने के लिए, क्योंकि स्विगी जोमेटो से भी लोग लेना नहीं चाहते, क्योंकि वो कितने सारे घरों में जाके आया होता है तो उसको संक्रमित होने का भय रहता है। तो ज़्यादातर लोग टेक अवे में आते हैं लेने के लिए, क्योंकि उनको अपना, अ, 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 अपने आंखों देखो से लेके आ, आते हैं खुद, इसलिए। और एक आउटिंग भी हो जाता है, बरमूडा पहन के आता है और लेके जाता है। तो टेक अवे पे आप अपना ज़्यादा कंसंट्रेशन कीजिए, क्योंकि डाइनिंग में आपको खर्चा ज़्यादा है, एसी वगैरह, और कोई कस्टमर नहीं है तो एसी का सारा पैसा वेस्ट जाएगा। सर्विस के स्टाफ भी आपको रखने पड़ेंगे, वो भी आपके वेस्ट जाएंगे। कितनी सारी रेस्टोरेंट्स के मालिक ने हमारे एसोसिएशन के ग्रुप्स में से अपना नाम, अ, के, म, क्या पता सब लोगों को होता है ना कि ग्रुप से निकल जाओ, ग्रुप से निकल जाओ, वैसा निकल गए। तो उनको सोने के खजाने के जितने होते हैं ना, ऐसी इंफॉर्मेशन हम रोज भेजते हैं, डेली एक खजाना भेजते हैं डेली। तो उन जो लोग ने, अ, एसोसिएशन से ग्रुप से लेफ्ट कर दिया है, या जो लोग जानबूझ के एसोसिएशन के ग्रुप में आना नहीं चाहते, उनको बहुत बड़ा नुकसान है, बहुत बड़ा नुकसान है। ये एसोसिएशन हमारा नहीं है, ये एसोसिएशन आपका है।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
हाँ, लोग कहते हैं our association है, our association, but we say it is your association. Your association is doing this work, your association is doing that work.
बिल्कुल सर, सही बात है।
Meaning association का मतलब है जुड़ना। हम दोनों एक दूसरे, हम सब एक दूसरे से जुड़ रहे हैं, उसको बोलते हैं एसोसिएशन। एसोसिएशन किसी एक का नहीं होता है। एसोसिएशन जब, जब साथ में मिलते हैं तब उसको एसोसिएशन बोला जाता है।
बिल्कुल सर।
हाँ, इंग्लिश वर्ड है, उसको ध्यान से समझिए। अ, तो हम फिर से नंबर डिक्लेयर करना चाहते हैं, nine three seven seven one, again seven seven one double three, nine three seven seven one seven seven one double three. उस पर व्हाट्सएप करके अपना हाई मैसेज डाल के अपनी इंट्रोडक्शन डाल दीजिए और हम आपको फ्री ऑफ चार्ज ग्रुप में ले लेंगे, आपसे कोई पैसा भी नहीं लेगा। कितने लोग ऐसा सोचते हैं कि एसोसिएशन में जुड़ेंगे तो कुछ पैसा देना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन अभी जो लोग नहीं जुड़े हैं एसोसिएशन में वो भी free of cost जुड़ सकते हैं।
free of cost जुड़ सकते हैं, जुड़ सकते हैं।
जी।
उनको मेंबरशिप लेनी है तो ले सकते हैं, मेंबरशिप नहीं लेनी है तो नहीं ले सकते हैं। अगर कोई मेंबर है तो उसको भी उतने ही फाय-, लाभ है, फायदे हैं, और जो नहीं है मेंबर उसको भी उतने ही लाभ और फायदे हैं। तो मेंबरशिप के लिए कोई फोर्स नहीं है, कोई पैसा के आपके पास एक रुपया भी नहीं मांगेगा। आपको और कितने 20 साल 25 साल से हम कितने लोगों को तो फ्री में ही सेवा दे रहे हैं, सब तरह की सेवा फ्री दे रहे हैं। तो आप जुड़िए एसोसिएशन में और अपना अप, अप, अपना अपना नॉलेज बढ़ाइए, अपना सेफ्टी बढ़ाए, अपना मोटिवेशन बढ़ाए। और अभी तो कुछ नहीं है, खाली मोरल अप रखना है। अगर आप एक उदास हो गए और डिप्रेस हो गए तो आप चल, आप फेल हो जाओगे। ये जम, ये टाइम ऐसा है, हमारे हाथ में क्या है? अमेरिका भी लाचार है, यूरोप भी लाचार है, तो हम तो भारत है, ठीक है। हमारे हमारे देश में काफ़ी कुछ केयर ली जा रही है। मैं तो सोच रहा हूँ कि जिस तरीके से मेडिकल फैसिलिटीज़ और हमें मिल रही है जो, ये भारत में वो एक मिरेकल है। इतनी सारी सेवा, इतनी सारी चीज़ें फ्री में दे रहे हैं, इतना सारा काम कर रहे हैं कॉरपोरेशन और सारे डिपार्टमेंट्स, तो ये एक, एक समृद्ध देश में, देश में, देश में भी ऐसा पॉसिबल नहीं है जो भारत में हो रहा है। I am I am proud of my country.
अ, जी, बहुत ही अच्छी जानकारी अ, दी गई है सर अ, सनत जी से। और जो लोग नहीं जुड़े हैं वो ज़रूर से इस एसोसिएशन के साथ जुड़े जो होटल एंड रेस्टोरेंट बिजनेस में जो है, इंडस्ट्रीज में जो है, क्योंकि इस संस्था से शायद आपको कुछ मिले ना मिले लेकिन मोटिवेशन तो ज़रूर मिलेगा और अ, फ़ायदा भी हो सकता है, कहीं भविष्य में भी फ़ायदा हो सकता है। अभी की जो सिचुएशन है उसमें भी आपको मदद हो सकती है। जैसे कि अभी होम्योपैथिक दवा जो है, जो कोरोना के लिए उन्होंने सभी मेंबर्स के लिए फ्री में जो उन्होंने दी है, वो भी एक अच्छा काम है और बहुत सारा काम सनत जी के द्वारा होता है। और हमारी ऐसी शुभकामना रहेगी सनत जी की आपका एसोसिएशन पूरे gujarat के लिए हो जाए, पूरे अ, india के लिए हो जाए, ऐसा हम चाहते हैं। क्योंकि होटल एंड रेस्टोरेंट ऐसी चीज़ है और surat तो हमारा खाने पाने पीने की जो सिटी है, तो उनमें दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं होटल्स, रेस्टोरेंट, ऐसा मानना है और लोग ज़्यादा भी जुड़ते हैं। सो ज़रूर सब लोगों को आज पता चल गया होगा कि ये इंडस्ट्री में क्या है, इसमें अगर आपको जुड़ना है तो भी आप क्या कर सकते हैं, आपको होटल बिजनेस करना है कैसे, वो भी आपको पता चल गया है। बट कुछ भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल इस एसोसिएशन का संपर्क कर सकते हैं। इनके साथ सोशल साइट्स भी है, फेसबुक वगैरह, सर वो भी सब आप डिक्लेयर कर दीजिए कि का-, किसी को जुड़ना है या कुछ भी इंफॉर्मेशन लेनी है तो फ़ोन से तो करेंगे ही, लेकिन अगर सोशल साइट्स पे आप हैं तो वो भी बता दीजिए।
फेसबुक पे हमारा पेज है Southern Gujarat Hotel and Restaurant Association और इसका शॉर्ट फॉर्म है S H A R A, शारा।
और मैं एक चीज़ खास बोलूँगा अंत करने के लिए, ये सारा काम हम हमारे एक मॉडेस्ट प्रेसिडेंट है, हाँ, श्री अरुण भाई शेट्टी, जो हमें मोटिवेट करते हैं, हमें आगे बढ़ने देते हैं, हमें फुल लिबर्टी दे के रखा है कि आपको जो करना है करिए, अच्छा कीजिए। और तो ऐसे मॉडेस्ट लीडर की वजह से ये एसोसिएशन इतना आगे बढ़ा है।
Thank you so much sir. और ऐसे ही आगे चल के अगर कुछ भी होटल और रेस्टोरेंट इंडस्ट्रीज़ में कुछ भी नए चेंजेस आते हैं या तो कुछ भी नया डेली अपडेट कुछ भी रहता है तो वो भी आप उस पर देख सकते हैं। और हमारे चैनल के माध्यम के द्वारा भी अगर कुछ 20 करोड़ के पैकेज में से अगर आपको कुछ मिलता है सर, तो ज़रूर हम हमारे दर्शकों के साथ वापस जुड़ेंगे।
हम मेंबरों के लिए, मेंबरों के वादा करते हैं कि हम लाएंगे, बहुत लाएंगे। और आगे भी आप लोग को एक्सपीरियंस है, हमने कितने लाभ दिलाए, बहुत सारे लाभ दिलाए। आ, गिनने बैठूँ तो मैं थक जाऊंगा, इतने लाभ दिलाए। तो इस बार भी जो 20 लाख का पैकेज है उसमें से कुछ ना कुछ तो हम लेके आएंगे, 1-2 लाख करोड़ तो लेके ही आएंगे।
<laughs> बिल्कुल, मतलब आपको इस एसोसिएशन में जुड़ने से फ़ायदा ज़रूर होने वाला है। तो जो न-, लोग नहीं जुड़े हैं वो, वो ज़रूर से जुड़िए। और किसी भी चीज़ की क्वेरी है, क्वेरी मीन्स कि लॉकडाउन के दरमियान और लॉकडाउन के बाद और अभी अनलॉक है, तो अगर कुछ आपको दिक्कत है, खोला है उसके बाद कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कोई परेशान कर रहा है, कुछ भी है, तो बिल्कुल आप एसोसिएशन का संपर्क कर सकते हैं। सही है ना जी?
हाँ, thank
तो, अ, वापस ऐसे ही दूसरे हमारे सीरीज़ के साथ हम वापस मिलेंगे। अ, पर हमारे चैनल को देखने के लिए आपको हमारा फेसबुक पेज like करना पड़ेगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, वेबसाइट जो है हमारी उस पर भी विजिट करिएगा। तो पूरी मतलब हमारे जितने भी मतलब ऐसे अवेयरनेस प्रोग्राम के शोज होते हैं वो ज़रूर आपको देखने को मिलेंगे। सो, अ, दूसरे ऐसे ही प्रोग्राम के साथ हम वापस मिलेंगे। तब तक के लिए मैं आप सबका ही, अ, आभारी हूँ। और मेरे साथ जो जुड़े थे एंकर मेरे Shivam, Shivam thank you so much साथ में जुड़ने के लिए। सो वापस मिलेंगे
you Yami ji, thank you so much for inviting us on this show.
Ji, thank you sir. वापस मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
Siddhant Alkcad liquid calcium natural immunity booster, India की एकमात्र कंपनी जो FSSAI, USFDA, WHO GMP, ISO 45001 द्वारा प्रमाणित है। सिद्धांत अल्कैड में कैल्शियम, विटामिन डी थ्री, मैग्नीशियम है जो अल्कलाइन, एंटीऑक्सीडेंट, नेचुरल एंटीबायोटिक है और ओआरपी संतुलित करता है, जो इम्यूनिटी बढ़ाने में एवं 70 से भी ज्यादा बीमारियों में सहाय करता है। सिर्फ दो बूंद लिक्विड कैल्शियम रोज सुबह शाम 250 एमएल गुनगुने पानी में डाल के पीने से आश्चर्यजनक परिणाम मिलता है। Siddhant lime private limited.